नमस्कार दोस्तों, मैं prashant Exam Rays की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेके आया हूं जो Ncl की सभी पोस्टों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपकी प्रिपरेशन में मदद मिल सके। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, पारसेक किसकी इकाई है? बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। और इसका आंसर रहेगा पारसेक जो है दूरी की इकाई है, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। यदि इस पे पूछ ले तो एक पारसेक की वैल्यू कितनी होती है तो उसका आंसर रहता है तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष। आई रिपीट, एक पारसेक की वैल्यू होती है तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बल की परिभाषा आती है न्यूटन के कौन से नियम से? बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। और इसका आंसर रहेगा न्यूटन की गति के पहले नियम से, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है क्योंकि, इसका कारण क्या है बताइए आप सभी लोग। और इसका आंसर रहेगा अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आई रिपीट, प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पक जाता है क्योंकि अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बर्नौली का सिद्धांत इनमें से किस संरक्षण पर कार्य करता है? बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। और इसका आंसर रहेगा बर्नौली का सिद्धांत जो है ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बृहस्पति ग्रह पर लाल धब्बे किस संकेत के सूचक है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। और इसका आंसर रहेगा बृहस्पति ग्रह पर लाल धब्बे अशांत बादल के सूचक है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। न्यूट्रॉन का पता लगाने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे? बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। और इसका आंसर रहेगा न्यूट्रॉन का पता लगाने वाले पहले वैज्ञानिक थे चैडविक, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आप सभी लोग जानते ही होंगे इन्हें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। श्वेत प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना होता है? बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। श्वेत प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना होता है? और इसका आंसर रहेगा श्वेत प्रकाश जो होता है सात रंगों से मिलकर बना होता है। यदि आपसे मैं पूछ लूँ प्राथमिक रंग कितने प्रकार के होते हैं तो उसका आंसर रहता है तीन प्रकार के। कौन कौन से होते हैं? लाल, हरा और नीला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है उसे कौन सा बिंदु कहते हैं? और इसका आंसर रहेगा ट्रिक बिंदु। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आई रिपीट, वह ताप जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहता है उसे कहा जाता है दिक बिंदु, यानी ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर रहेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, एगर एगर किससे तैयार होता है? बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। और इसका आंसर रहेगा एगर एगर जो होता है शैवाल से तैयार होता है, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विश्व ओजोन दिवस हर वर्ष मनाया जाता है, आप सभी लोग जानते होंगे और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसका आंसर रहेगा ओजोन दिवस जो हर, हर वर्ष मनाया जाता है वह सोलह सितंबर को मनाया जाता है। आई रिपीट, विश्व ओजोन दिवस सोलह सितंबर को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में भी वीडियो को शेयर करें। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, नारियल का खाने योग्य भाग होता है। आप सभी लोग जानते होंगे इसका आंसर क्या है और इसका आंसर रहेगा नारियल का खाने योग्य जो भाग होता है भ्रूणकोश होता है, यानी ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी हरित गृह गैस नहीं है? बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। हरित गृह मतलब ग्रीन हाउस गैस, और इसका आंसर क्या रहेगा? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन हरित गृह गैस नहीं है, बाकी ये तीनों हरित गृह गैस है, ठीक है, यानी कि ग्रीन हाउस गैस ये तीनों हैं और नाइट्रोजन इसमें ग्रीन हाउस गैस नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दृष्टि दोष मायोपिया वाला व्यक्ति देख सकता है। मायोपिया आया है मतलब निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति क्या देख सकता है? और इसका आंसर रहेगा नज़दीक की वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकता है, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसके कारण प्रकाश नीला दिखाई देता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग जानते भी होंगे। और इसका आंसर रहेगा प्रकाश का नीला दिखाई देना प्रकीर्णन की घटना है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, आई रिपीट, जो आकाश होता है प्रकीर्णन के कारण नीला दिखाई देता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जल का घनत्व किस तापमान पर सर्वाधिक होता है? बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। और इसका आंसर रहेगा जल का घनत्व जो होता है चार डिग्री सेल्सियस पर सर्वाधिक होता है, यानी option number fourth option number two इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आई रिपीट, जल का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पर सर्वाधिक होता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विषाणु माने जाते हैं, बताइए विषाणु माने जाते हैं तो विषाणु किस टाइप के होते हैं? सजीव और निर्जीव के बीच एक ट्रांजिशनल ग्रुप होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आई रिपीट, जो वायरस होते हैं सजीव और निर्जीव के बीच एक ट्रांजिशनल ग्रुप होते हैं, ठीक है, सजीव और निर्जीव के बीच एक कड़ी होती है यानी कि। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति का इकाई है। बताइए एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा एसआई पद्धति में लेंस की इकाई है डायोप्टर, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कि ज्योति तीव्रता की एसआई पद्धति में इकाई क्या है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पुराने तेल चित्रों के रंग को फिर से उभारने का काम आता है। बताइए जो पुराने तेल चित्र होते हैं उनको, उनके रंगों को फिर से उभारने के लिए इनमें से कौन सी चीज़ यूज होती है? तो इसका आंसर रहेगा हाइड्रोजन परऑक्साइड। ठीक है, हाइड्रोजन परऑक्साइड की मदद से हम पुराने तेल चित्रों के रंग को फिर से उभार सकते हैं, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर पूछा जाता है यह क्वेश्चन, और इसका आंसर रहेगा मात्रकों की अंतर अंतर्राष्ट्रीय पद्धति लागू की गई, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड उन्नीस सौ इकहत्तर पे लागू की गई थी। आई रिपीट, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति उन्नीस सौ इकहत्तर पे लागू की गई। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पौधों के पर्णहरिम में पाए जाने वाला धातु तत्व है। पर्णहरिम यानी हरित लवक में पाए जाने वाला तत्व है, तो उसका आंसर रहेगा मैग्नीशियम। ठीक है, हरित लवण में मैग्नीशियम पाया जा, पाया जाता है। आई रिपीट, पौधों के हर पर्णहरिम में पाए जाने वाले धातु तत्व है मैग्नीशियम।
दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करें ताकि उनके प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का PDF प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और वहां से इसकी PDF प्राप्त कर सकते हैं। Thanks for watching of this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.